तो वेल्कम बैक गाइज तो मैं यूटूब चैनल कराटो सुटनेश तो यहार आज डे फिफ्थ एक्सस कर जो की है ट्रैसेप्स डे चलो यार आज गाइज ट्रैसेप्स ट्रेन करते पहले हम अपने वर्म सेट पर चलते हैं जो के डैमेंड पुश अप्स लगेने आज में व हम अपने पहले एक्सराइज की तरफ आ चुके हैं जो कि हैं डिकलाइन ट्रैसेप्स एक्स्टेंशन तो यह इस एक्सराइज को करने के लिए में तो डंबल चाहिए और एक स्टूल चाहिए तुम बहुं दिखाता हो आपको कैसे प्रफॉर्म करने ही एक्सराइज यह हमने अपने घंबल अपने हाथ में ले लिए है फोड़ा कोटी फैंडी के एंगल में जाएंगे और और प्रफॉर्म तो यह थी हमारी पहले एक्सराइज दिक्लाइन ट्रैसेप्स एक्स्टेंशन आपको दो सेट और लगाने इसके दूसरे एक्सराइज पर आचुके हैं जो की है वन आरं ओवरहेड एक्स्टेंशन जिसमें हम एक ही डंबल का यूज़ करेंगे और एक हाथ जो अब चे पहले एक्सराइज लगाने फिल जो आज़े एक्सराइज करेंगे तो पहले ज़ते हैं तो बिसी के लिए अपना आर मुठाकर अपने कान की पीछे लगाना है और यह पूरा डंबल जाएगा यह पूरा नीचे जो लुट पीछा नीचे कान आर मुठादा यह पूरा नीचे लुट जो जो आर नीचे लिए इस दूसरे हाथ से आख जाया पूरा नीच जाना जाया हाथ तो अगर आप यह सब एक्साइज करेंगे ना तो यह हमारे जो यह ट्राइसप्स का लोंग हेड़े ना उसको टारगेट करता है देखो अब यह चीज दिख लिए आपको यह बाइसप्स यह ट्राइसप्स जो नीचे की लियर है ना जो आप अलग से देख सकते हैं ट्राइसप्स में यह इसको हिट करता है जो कि होता है लोंग हेड तो यह काफी अच्छी बेनिफिशल एक्सराइज है आपके लोंग हेड क करने के लिए अपनी थर्ड एक्सराइज की तरफ आचुके है जो कि है बोथ आर्म और एक्स्टेंशन तो इसमें मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप थोड़ा सा हेवी वेट ले क्योंकि आप यह एक्सराइज बोथ हैंड से प्रफॉर्म करेंगे चलो आपके मैं दिख मैं आपको है मैं आपको है मैं आपको है मैं जादा रिकार ले है मैं ट्राइगर हूँ आप 22 की आप देख मां आपके आपकी कैप सिटी कितनी लाग दिस मैं आपको है तो चलते हम अपनी फॉर्थ एक्सेप्स की तरफ नी फॉर्थ एक्सेप्स पा चुके हैं जो के लाइन ट्राइशेप्स एक्सेप्स एक्स्टेंशन तो मैं आप रिखाता हूं इसमें हम एक रोड की जर्थ पड़ेगी अगर जिसके पास रोड रिन ना अगल एक्सेप्स एक्साइज में डंबल सीज का अल्टरनेटिव बता दूँंगा पर पहले हम यह कर तो यार एक बर रोड दिंग मिलेगी क्योंकि मुझे रोड की जर्थ है अधे चलो ठैंस तो यह हमारी पूजिशन है हमारी इसलिक अपरो यह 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 हमारी फिफ्ट एक्सरसाइज है जो किया है ट्राइसर डिप्स अब अवर आपके पार स्टूले तो बढ़िया है अब नहीं पर अपने बैड़ के जोगे पूर्णा रहता है ना यह इसके एज़ पर भी कर सकते हैं ठीक है तो मैं तो अपने स्टूल पर फॉर्म करों बता दिता हूं फॉर्मेशन कैसी है इसकी पर ऐसे होना है और लाइक अब दस आपको यह एक्साइज लेनी है यह आपके अच्छा में मतलब जो ट्राइसब्स के लॉंग है तो यहां हमारा ट्राइसब्सकर रगाओट खतम हो चुका है और मैं एक बात और बताना चाहता हूं मेरे दोस्त लोग सब गय रहे थे कि उनका कैस्ट में पास डंबल्स नीए घर पे तो क्या से एक्सराइज करें तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इनके पास डंबल आपको बहुत अच्छा रिजल्स देगा क्योंकि अपने ही आम्स में अपना बोड़ी वेट उठाना मतलब आप कुछ मतलब कोई भी वेट उठा सकते हैं आपके आम्स बनेगे आपके चेश्ट में एफेक्ट पड़ेगा आपके बैग भी बनती है पुश अपसे सब को पता ह आपके शोल्डर पे भी जोर आएगा जब आप इंकलाइन पुश अप करोगी इंकलाइन डिकलाइन पुश अप करोगी जैसे कि आपके पैर बैड पे हैं और नीचे की तरह आपकी बोड़ी यू टिल्ट होती है तो बेस्ट एक्साइजर जिनके पास जंपल्स नहीं है की यूज़ा एक्साइज की अपी में और दो आपके डिकलाइन पया खुश एक शूचा की है जैथ दो ऊसरीज़ा आपके बोड़ी में कारता है.